हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल Champion Zaid पर। मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद जैद। और दोस्तों आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि किस तरीके से Letter writing में आप लोग full marks score कर सकते हो। पहले मैंने दोनों टाइप्स के आप लोगों को लेटर बताए, फिर फॉर्मल लेटर को डीपली बताया, फिर इनफॉर्मल लेटर को डीपली बताया। अब लास्ट में एक सेपरेट वीडियो में मैं बताने वाला हूँ कि किस तरीके से आप लोग full marks score कर सकते हो Letter writing में। तो पहले फॉर्मल लेटर में कैसे full marks score करना है। तो फॉर्मल लेटर में अगर full marks score करना है तो आप लोग सिर्फ अपना ग्रामर तगड़ा रखो, ग्रामर तगड़ा रहना चाहिए, ठीक है। आधा मार्क्स आपका रहता है सेंडर्स एड्रेस पे, आधा मार्क्स आपका रहता है रिसीवर्स एड्रेस पे, आधा मार्क्स रहता है सब्जेक्ट पे। टोटल हो गया डेढ़ मार्क्स ऑब्जेक्टिव पे अभी। हाँ, फिर नीचे चलते हैं तो जो आपका सैल्यूटेशन रहता है, सैल्यूटेशन मतलब जो आप लोग लास्ट में बोलते हो yours sincerely, yours truly, yours obediently, yours faithfully, उधर रहता है आधा मार्क्स। तो डेढ़ प्लस आधा हो गया टोटल दो मार्क्स। तो दो मार्क्स आपका सिर्फ ऑब्जेक्टिव पे है Letter writing में। अब बात करते हैं जो आपका ग्रामर और पैराग्राफ है। तो पैराग्राफ पे है टोटल टू मार्क्स। तो टू में से डेढ़ मार्क्स आपको आसानी से पैराग्राफ में मिल जाएगा। और ग्रामर की बात करें तो ग्रामर पे वन मार्क्स रहता है। और आप लोग इतना इजी सेंटेंसेस लिखो, इतना इजी टेंसेस लिखो कि टेंस में कोई गड़बड़ी नहीं, नहीं होनी चाहिए। पूरा जो, जो सेंटेंस रहता है उसमें इंपॉर्टेंट टेंस ही रहता है। अगर टेंस में आप लोगों की गड़बड़ी नहीं होगी तो आपका एकदम इजी रहेगा और आपको ग्रामर में कोई भी गलती नहीं दिखाई देगी। Even I have didn't did any mistake on grammar. तो ग्रामर में आप लोग पैराग्राफ में कोई मिस्टेक ना करो तो वन मार्क्स वो कन्फर्म ही रहता है लगभग ग्रामर का, अगर आपका ग्रामर तगड़ा है। ऐसा नहीं लिखने का we I am going, we is going, we के साथ क्या लगता है आर। और ये सभी चीज़ें सीखनी है तो आप ग्रामर वाले प्लेलिस्ट में जाके टेंस वाला वीडियो ओपन करो, वो आपका पूरा इंग्लिश स्पीकिंग सिखा देगा। तो इस तरीके से आप लोग ग्रामर इम्प्रूव कर सकते हो। ग्रामर में है वन मार्क्स, पैराग्राफ में है टू मार्क्स। तो पैराग्राफ अगर आप लोग बहुत ही ज़्यादा अति सुंदर लिख दोगे तो टू में से टू मिल जाएगा, तो सीधा हो गया ना आपका फाइव मार्क्स। और अगर आप लोगों ने उतना भी सुंदर नहीं लिखा है कि टू में से टू दें तो डेढ़ दे देंगे, तो हो गया साढ़े चार मार्क्स। बट बोर्ड में क्योंकि Letter writing एक सेपरेट क्वेश्चन में आता है, क्वेश्चन नंबर फाइव में, तो ये क्वेश्चन नंबर फाइव में जब इधर कॉलम बना रहेगा मार्क्स देने का तो उधर साढ़े चार नहीं लिखते, उधर प्लस हाफ करके फाइव लिखते हैं। तो हो गया ना आपका full marks. तो फॉर्मल लेटर में इस तरीके से आपको full marks score करना है, ठीक है। अब बात करते हैं इनफॉर्मल लेटर में कैसे full marks score करना है। इनफॉर्मल लेटर में full marks score करना थोड़ा डिफिकल्ट होता है। तो बोर्ड एग्जाम में जब भी कोई आप लेटर लिखे तो कौन सा लिखेंगे, फॉर्मल लेटर। सबसे वर्स्ट कंडीशन में जब आप लोगों को सब्जेक्ट नहीं समझ में आ रहा है, टॉपिक नहीं समझ में आ रहा है कि किस पर लेटर लिखना है, उसमें उस उन हालात में आप लोग भले इनफॉर्मल लेटर लिख सकते हैं, बट नॉर्मली आप फॉर्मल लेटर लिखे। This is a humble request. तो आप लोगों के लिए है ये, फाइव मार्क्स स्कोर कर सकते हैं आप। चलिए इनफॉर्मल लेटर की बात करते हैं। तो रोज़ विला जो भी आपका एड्रेस है उस पर हाफ मार्क्स है, फिर सैल्यूटेशन डियर वियर जो भी लिखते हो उधर हाफ मार्क्स है, फिर लास्ट में सैल्यूटेशन पे हाफ मार्क्स है, टोटल हो गया डेढ़ मार्क्स।
मतलब इधर ऑब्जेक्टिव में सिर्फ डेढ़ मार्क्स है और उधर ऑब्जेक्टिव में दो मार्क्स था। लुक एट द डिफरेंस. तो किधर ज़्यादा फ़ायदा, इधर कि उधर? उधर ना। और इधर साढ़े तीन मार्क्स है पूरी बॉडी पे और उधर तीन ही मार्क्स था बॉडी पे। बॉडी सबसे डेंजर है, मतलब ये बड़ा आंसर है, तो बड़े आंसर पे तो साढ़े तीन मार्क्स है इधर, इधर तीन ही मार्क्स का आएगा बड़ा आंसर। चलिए साइंस वन में आपको छः मार्क्स का आएगा बड़ा आंसर और साइंस टू में सात मार्क्स का आएगा। कौन सा इजी लगेगा, साइंस वन की science two? Science one easy लगेगा। Just like that formal letter is easy. अब साढ़े तीन में से वन मार्क्स ग्रामर पे है और ढाई मार्क्स बॉडी पे है, तो ढाई मार्क्स तो कभी वो देंगे नहीं, दो ही मार्क्स देंगे और ग्रामर पे भी वन मार्क्स देंगे, टू प्लस वन थ्री हो जाएगा और ये डेढ़ मार्क्स हो जाएगा साढ़े चार। तो इस तरीके से साढ़े चार तक आप लोग हासिल कर सकते हो इनफॉर्मल लेटर में ही, आगे चल के फाइव मार्क्स हो जाएगा। बट फॉर्मेट अगर चेंज हुआ और आपका जो भी अभी फाइव मार्क्स करने वाला सिस्टम है वो हट गया तो आप लोग घाटे में चले जाओगे। तो आप लोग फॉर्मल लेटर लिखें। तो ये कुछ ट्रिक्स थी जिनसे आप लोग full marks स्कोर कर सकते हो Letter writing में। तो नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे तो हम लोग Letter writing से आगे बढ़ेंगे और स्पीच राइटिंग सीखेंगे। और दोस्तों Champion Zaid जो मेरा चैनल है उस पर आपको अनलिमिटेड वीडियोस मिलेंगे, हर एक सब्जेक्ट के हर एक टाइप के वीडियोस। और कुछ अगर रह जाता है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। तो हर सब्जेक्ट के वीडियोस चाहिए तो एक ही प्लेटफॉर्म है पूरे यूट्यूब पे, and that is Champion Zaid. So दोस्तों नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे तो हम लोग ड्राफ्टिंग द स्पीच सीखेंगे। आज के लिए बस इतना ही।